सो हे गाइस, आज हम एक strategy एक्सप्लेन करने वाले हैं जो कि सुभाशीष सर की है। इस तरीके से एक्सप्लेन करेंगे इस strategy को कि कोई अगर दो तीन महीने पहले भी आया होगा मार्केट में, उसको भी ये strategy अच्छे से समझ में आ जाएगी। सो वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा। मैं पहले ही इस, ये बात बता दे रहा हूँ कि ये strategy मेरी नहीं है, सुभाशीष सर की है। आप लोग जानते होंगे उनको, अगर नहीं जानते तो यूट्यूब पर सर्च कर लेना सुभाशीष सर, तो पता चल जाएगा। ठीक है, तो चलिए स्टार्ट करते हैं इस वीडियो को।
सो गाइज, आपने इनसाइड कैंडल के बारे में पढ़ा होगा, जिन लोगों ने पढ़ा है वेल एंड गुड है, जिन लोगों ने नहीं पढ़ा है तो उनको मैं यहाँ पे एक्सप्लेन करता हूँ कि इनसाइड कैंडल कैसी दिखती है और कैसे बनती है। ठीक है, तो इनसाइड कैंडल में क्या होता है कि फर्स्ट एक बड़ी सी कैंडल बनती है। ठीक है, ये जैसे कि एक कैंडल होगी, रेड कैंडल बन गई। ठीक है, रेड हो या फिर ग्रीन हो, इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता हमको। ठीक है, ये यहाँ पे एक रेड कैंडल बन गई। ठीक, और इसके अंदर एक ब्लू ग्रीन कैंडल या फिर एक और रेड कैंडल बन जाती है। ठीक है, फिफ्टीन मिनट के टाइम फ्रेम पे ध्यान दीजिएगा। ठीक है, अभी मैं आपको अच्छे से एक्सप्लेन करूंगा। दो कैंडल बन जाती हैं फिफ्टीन मिनट के टाइम फ्रेम पे। ठीक है, ये फिफ्टीन मिनट के टाइम फ्रेम पे दो कैंडल बन जाती हैं। ठीक, ये एक पंद्रह मिनट कैंडल है, ये एक पंद्रह मिनट कैंडल है, इस इसके अंदर ये वाली कैंडल है। ठीक है, पूरी कैंडल जो फर्स्ट कैंडल बनती है। ठीक है, फिर से आप लोग एक बार ध्यान दीजिएगा, ये हो गई हमारी फर्स्ट कैंडल। ठीक है, इनसाइड कैंडल में ये फर्स्ट कैंडल हो गई जिसको बोलते हैं हम लोग मदर कैंडल। ठीक है, और ये बेबी कैंडल हो गई। ठीक, इसी के अंदर बनती है। इसका जो हाई और लो होता है, इसके अंदर सेकंड जो कैंडल है बननी चाहिए पूरी की पूरी, ना ही इसका हाई ब्रेक करे ना ही लो ब्रेक करे, इसके अंदर ही बननी चाहिए। ठीक है, सो ये हो गई हमारी मदर बेबी कैंडल, और ये फिफ्टीन मिनट के टाइम फ्रेम पे हमको करना है। ठीक है, पंद्रह मिनट के टाइम फ्रेम पे करना है, देखना है। ठीक है, ये दो कैंडल बन गई। इस बनने के बाद आपको क्या करना है, जैसे कि ये कैंडल बन गई, सेकंड कैंडल ये भी बन गई, कंफर्मेशन मिल गई कि मदर बेबी कैंडल यहाँ पे बनी है। आपको क्या करना है, आपको यहाँ पे इसका हाई जो बेबी कैंडल है उसका हाई और बेबी कैंडल का लो आपको मार्क कर लेना है। ठीक है, यहाँ पे हॉरिजॉन्टल लाइन से दोनों जगह पे अप साइड डाउन साइड दोनों जगह पे मार्क कर लेना है। और जैसे ही कोई भी कैंडल हाई जैसे ही ब्रेक करती है, ठीक है, जैसे ही ब्रेक करती है आपको क्लोजिंग का वेट नहीं करना है, जैसे ही हाई ब्रेक होता है सो आपको यहाँ पे एंट्री कर लेनी है। ठीक है, ये हो गया आपका एंट्री पॉइंट, और इस पॉइंट के नीचे, ठीक है, ये जो आपका लो रहेगा ये आपका एस एल रहेगा, स्टॉप लॉस यहाँ पे आपका रहेगा। ये हो गया आपका एस एल पॉइंट। ठीक है, ऐसे ही अगर ये डाउन साइड ब्रेक करता है, ठीक, ऐसे ही अगर ये डाउन साइड ब्रेक करता है तो आपको यहाँ पे एंट्री करनी है। ठीक है, ये हो गया आपका एंट्री पॉइंट और ये हो जाएगा आपका स्टॉप लॉस। ठीक है, ऊपर साइड का यहाँ पे हाई का इसका स्टॉप लॉस हो जाएगा, एंट्री लेवल आपका यहाँ पे हो जाएगा। जैसे ही ब्रेक करता है, ठीक है, यहीं पे ब्रेक करता है, यहाँ पे आपको एंट्री तुरंत कर लेनी है। तो इतना आपको समझ में आ गया होगा, नहीं समझ में आया तो एक बार और आप लोग समझ लीजिए। ठीक है, तो जैसे ही मार्केट देखो, पहले आपको क्या करना है, फिफ्टीन मिनट का टाइम फ्रेम पे मार्केट लगा लेनी है, ठीक है। फिफ्टीन मिनट का टाइम फ्रेम लगा लिया, उसके बाद आपको वेट करना है कि एक बड़ी सी कैंडल बनती है, ये रेड हो ग्रीन हो, इस ये आपको नहीं देखना, कलर आपको बिल्कुल नहीं देखना है, ठीक है। ये रेड हो चाहे ग्रीन हो, ये एक कैंडल बन गई, इसके अंदर जैसे ही सेकंड कैंडल बनती है, ठीक है, इसका ना हाई ब्रेक हो ना लो ब्रेक हो, इसके अंदर जैसे ही सेकंड कैंडल बनती है, जैसे ये बन जाती है क्लोजिंग हो जाती है इस कैंडल के, इसका हाई और लो आपको मार्क कर लेना है। अगर हाई ब्रेक होता है, ठीक है, ब्रेक पे ही आपको एंट्री करनी है, क्लोजिंग का वेट नहीं करना। फिफ्टीन मिनट के टाइम फ्रेम पे जैसे ही ये कैंडल बन गई, आप लोग फाइव मिनट पे आ जाइए, जैसे ही ब्रेक करता है आप लोग उठा लीजिए, ठीक है। यहाँ पे आपकी एंट्री हो गई, ये हो गया आपका एंट्री पॉइंट, इसके लो का आपका एस एल हो गया, ठीक है, Simple सा है। अब चलते हैं चार्ट पे हम, ठीक है। अब यहाँ पे चलते हैं चार्ट पे, वहाँ पे आपको एक्सप्लेन करता हूँ कि कैसे आपको एंट्री और एग्जिट यहाँ पे करना है, ठीक है। हम लोग आएंगे चार्ट पे, आ गए, यहाँ पे क्या किया, फिफ्टीन मिनट का चार्ट यहाँ पे ओपन कर लिया। यहाँ पे आप लोग टाइम देख सकते हैं, बैंक निफ्टी का चार्ट है, फिफ्टीन मिनट के टाइम फ्रेम पे ओपन कर लिया, ठीक है। अब यहाँ पे आज ही के दिन आप लोग देख सकते हैं कितना अच्छा ट्रेड मिला है, ठीक है। यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं, ये मैंने क्या बोला था, ग्रीन हो रेड हो फर्क नहीं पड़ता है, ठीक है। यहाँ पे मदर बेबी कैंडल बननी चाहिए। इस इन दोनों कैंडल को आप देखिए ध्यान से, ठीक है, इन दोनों कैंडल को देखिए, ये यहाँ पे ये वाली जो कैंडल है हमारी, ये हो गई मदर कैंडल, ठीक है, इसको मदर बेबी कैंडल भी बोलते हैं। ये हो गई हमारी मदर कैंडल, ठीक है। और ये जो रेड बॉडी ये देखो दिख रही है, ये हो गई हमारी बेबी कैंडल, ठीक है। इसको हम यहाँ पे लिख देते हैं बेबी कैंडल, ठीक है। ये होगी बेबी कैंडल, ये होगी मदर कैंडल। अब इसको डिलीट कर देते हैं। और जैसे ये वाली कैंडल बनती है, इसका आपको हाई मार्क कर लेना है और लो मार्क कर लेना है। हाई जैसे ही ब्रेक होता है, यहाँ पे ब्रेक किया मार्केट ने, यहीं पे आपको एंट्री कर लेनी है। ये हो गया आपका एंट्री पॉइंट, ठीक है। और इस कैंडल के लो का, जो रेड वाली कैंडल आपको दिख रही है बेबी कैंडल, इसके लो का आपको यहाँ पे एस एल मार्क कर लेना है, ठीक है, एस एल लगा लेना है। और आपका टारगेट क्या रहेगा, one is to three plus he target आपको यहाँ पे लेना है, ठीक है। हम लोग यहाँ पे रिस्क एंड रिवॉर्ड रेशियो लगाते हैं जरा। यहाँ पे हमारी एंट्री हुई थी, इस पॉइंट पे हमारा एस एल था, लगभग सतहत्तर पॉइंट का एस एल था। तो वन एस टू थ्री हम लोग यहाँ पे देख लेते हैं, वन एस टू थ्री लगभग आप लोग देख सकते हैं दो सौ तीस पॉइंट आराम से यहाँ पे हमको मिल गया। उसके बाद भी मार्केट गया है, उससे हमको फर्क नहीं पड़ता, ठीक है। अगर आपके अंदर कैपेसिटी है, आपकी साइकोलॉजी अच्छी है तो आप लोग होल्ड कीजिए, ठीक है। अगर नहीं है तो one is to two, one is to three लेके बाहर निकलिए मार्केट से, ठीक। Simple सा फैक्ट है, आपको बता दिया, आपको समझ में आ गया होगा, ठीक है। अभी और बैक टेस्टिंग करके दिखा देता हूँ ताकि आपको अच्छे से समझ में आ जाए, ठीक है। अब यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं, मैं कोई भी यहाँ पे ये नहीं कि जिस दिन मार्केट ने बनाया है उसी दिन का आपको दिखा रहा हूँ, आपको डायरेक्ट ये, ये आज का दिखाया, उसके बाद नेक्स्ट डे दिखा रहा हूँ। अभी ऐसे ही करके पीछे बैक करते हुए तीन चार दिन का दिखा दूंगा, ठीक है। अब यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं, यहाँ पे मार्केट ओपन हुआ पच्चीस जून को मार्केट ओपन हुआ। आप लोग देख रहे हैं कि यहाँ पे कोई भी इनसाइड कैंडल नहीं बनी है। उसके बाद मार्केट ने यहाँ पे बनाया, ठीक है। इस पॉइंट को देखिए, ये यहाँ पे मार्केट ने इन दोनों कैंडल को देखिए, ये वाली फर्स्ट कैंडल रेड है, ये ग्रीन है, ठीक है। मैंने बोला था फर्क नहीं पड़ता, कोई भी रेड हो या ग्रीन हो फर्क नहीं पड़ता है, जिस साइड ब्रेक होता है उस साइड आपको एंट्री कर लेनी है, ठीक है। अप साइड ब्रेक होता है कॉल साइड एंट्री कर लो, और डाउन साइड ब्रेक होता है पुट साइड की एंट्री कर लो, बस, ठीक है। अब यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं कि ये होगी हमारी मदर कैंडल, ये होगी हमारी बेबी कैंडल, ठीक है। जैसे ही बेबी कैंडल बनती है, क्लोजिंग होती है, इसका हाई मार्क कर लेना और लो मार्क कर लेना है। हाई जैसे ही ब्रेक हो, ये देखिए ये सेकंड कैंडल ने ही हाई ब्रेक कर दिया है, सो आपको यहाँ पे इस कैंडल में यहाँ पे आपको एंट्री कर लेनी चाहिए थी, ठीक है। ये हो गया आपका एंट्री पॉइंट, और इसी कैंडल के लो का आपको यहाँ पे एस एल लगा लेना था, ठीक है। अब हम लोग देख लेते हैं कि हमारा टारगेट यहाँ पे कितना मिला है और एस एल कितना बना था, ठीक है। तो यहाँ पे हमारी एंट्री हो गई थी, स्टॉप लॉस हमारा बना यहाँ पे लगभग साठ पॉइंट का, ठीक है। और टारगेट आप लोग देख सकते हो, उसके बाद मार्केट ऊपर ही गया, नीचे आया ही नहीं, ठीक है। तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं टारगेट वन is to three मैंने बोला था, तो वन is to three एक सौ अस्सी पॉइंट का टारगेट यहाँ पे एक दो तीन तीन कैंडल में हमारा हमारा टारगेट अचीव हो गया। लगभग पैंतालीस मिनट में हमारा टारगेट यहाँ पे मिल गया हमको, ठीक है। सो दो ट्रेड हमने यहाँ पे दिखा दिए हैं अब, और पीछे चलते हैं, देखते हैं कोई ट्रेड बनता है। यहाँ पर भी आप लोग देख सकते हैं डेली ये strategy बन रही है, ठीक है। अभी एक रूल और बताऊंगा इस strategy में, एंड तक जरूर देखना, ठीक है। तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं कि first candle, second candle, third candle, ठीक है। यहाँ पर ही हमारी दस बजे से पहले ही यहाँ पे हमको एंट्री मिल गई। फर्स्ट ये हो गई हमारी मदर कैंडल, ठीक है, ये हो गई हमारी मदर कैंडल, और ये हो गई हमारी बेबी कैंडल, ठीक है। और यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं जैसे ही बेबी कैंडल बनी आपने हाई मार्क कर लिया, लो मार्क कर लिया। हाई जैसे ही क्रॉस किया मार्केट ने, आपने यहाँ पे एंट्री कर ली, ठीक है। एंट्री करने के बाद आपने स्टॉप लॉस इस पॉइंट का डाल दिया, बेबी कैंडल का जो लो था उसका आपने यहाँ पे स्टॉप लॉस डाल दिया। अब टारगेट आपका क्या रहेगा, वन is to three. देख लेते हैं वन is to three मिला कि नहीं मिला इस ट्रेड में। सो, इस पॉइंट पे हमारी एंट्री हुई थी और स्टॉप लॉस हमारा यहाँ पे था, लगभग एक सौ बारह पॉइंट का स्टॉप लॉस था। One is to three, one is to three आप लोग देख सकते हैं बहुत ही आराम से मिल गया, तीन सौ चालीस पॉइंट का टारगेट। उसके बाद भी मार्केट ऊपर गया, बट यहाँ पे साइडवेज भी थोड़ा सा हो गया था। तो आप आपका जहाँ पे टारगेट हुआ देख लिए, टारगेट हिट करने के बाद मार्केट यहाँ पे साइडवेज हो गया, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है, आपने अपना टारगेट बुक कर लिया था। अब हम लोग आगे चल के और थोड़ा सा देखते हैं, ठीक है। यहाँ पे देखते हैं इस दिन पे आपको भी यहाँ पे कोई भी कैंडल नहीं बनी है, मदर बेबी कैंडल। हाँ, यहाँ पे देख सकते हैं आप लोग, यहाँ पे मदर बेबी कैंडल बनी है, ठीक है, इस पॉइंट पे, ठीक। ये कैंडल आप लोग देख सकते हैं मदर बेबी कैंडल बनी है। अभी आपको मैंने एक बताया था कि एक रूल आपको बताऊंगा, वो अब मैं बताने जा रहा हूँ, ठीक है। यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं कि मदर बेबी कैंडल बनी है, ये मदर कैंडल हो गई हमारी, ठीक है, और ये हमारी बेबी कैंडल हो गई, ठीक। अब इसका हाई मार्क कर लिया हम लोगों ने और लो मार्क कर लिया, ठीक। अब जैसे ही हाई ब्रेक होगा तो यहाँ पे हमारी एंट्री होगी, बट यहाँ पे हम लोग एंट्री नहीं करेंगे। क्यों नहीं करेंगे वो आप समझते हैं, ठीक है। ये रूल एक मैंने मैं बता रहा था ना, ये नोट कर लेना कहीं पे कि बारह बजे के बाद, ठीक है, जैसे ही बारह बज जाता है, ठीक है, ट्वेल्व क्लॉक के बाद, बारह बजे के बाद इस strategy का आपको यूज़ नहीं करना है, बिल्कुल यूज़ नहीं करना, क्योंकि ट्रेंडिंग मार्केट जो होता है आपको पता होगा, ट्रेंड जब आता है, जो ट्रेंड आता है वो मॉर्निंग के ग्यारह बारह बजे से पहले ही आता है, उसके बाद बहुत कम देखने को मिलता है, कभी देखने को मिल गया तो मिल गया। तो उस चांस में नहीं रहना हमको कि कभी कभार तो आता ही, उसमें नहीं रहना, उसमें कभी कभार आता है तो डेली आपको लॉस भी तो वहाँ पे लेना पड़ेगा, तब कभी कभार आप लोग प्रॉफिट बना पाओगे। तो इससे आपका जो आपकी जो साइकोलॉजी होगी वो बहुत ज़्यादा खराब होगी और साथ में आपका कैपिटल भी लूज होगा। सो ऐसा नहीं करना है, बारह बजे से पहले ही अगर आपको ट्रेड मिलता है तो करिए, वरना मत कीजिए, ठीक है। सो, अब हम लोग आगे और थोड़ा सा देख लेते हैं, एक एक आपको और यहाँ पे दिखा देते हैं अगर कहीं पे बनता है तो। आ, यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं, ठीक है, हम्म इस पॉइंट पे आप लोग देख सकते हैं, यहाँ पे मार्केट ने क्या किया, मदर बेबी कैंडल हमारी बन गई, ठीक है। इस पॉइंट पे, सॉरी, यहाँ पे हमारी मदर बेबी कैंडल बनी है, देख सकते हैं आप लोग, ठीक है। ये मदर कैंडल हो गई, ठीक है, ये वाली ये वाली हमारी मदर कैंडल हो गई और ये वाली हमारी बेबी कैंडल हो गई। और इसका इसका हाई और लो हमने मार्क कर लिया। और जैसे ही हाई ब्रेक हुआ, यहाँ पे ब्रेक हुआ ना, इस कैंडल ने ब्रेक किया, तो इस कैंडल में हमारी यहाँ पे हो गई क्या, एंट्री। एंट्री करने के बाद स्टॉप लॉस हमने यहाँ पे डाल दिया। टारगेट आप लोग देख सकते हैं कितना टारगेट दिया है मार्केट ने, बट आपको वन टू थ्री बुक करके यहाँ पे निकल जाना था, ठीक है। तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं ये हमारी एंट्री पॉइंट हो गया और स्टॉप लॉस हमारा लगभग डेढ़ सौ पॉइंट का स्टॉप लॉस हो गया। तो लगभग साढ़े चार सौ पॉइंट हम लोग यहाँ पे वन एस टू थ्री आप लोग देख सकते हैं कितना, लगभग तीन सौ साठ पॉइंट हमारे यहाँ पे हमको मिल गए, ठीक है। सो आप लोग इस strategy का यूज़ कीजिए। पहले तो आपको बैक टेस्टिंग करनी है, ठीक है, लगभग छः महीने की आप लोग बैक टेस्टिंग कीजिए। बारह बजे से पहले ही ट्रेड करना है, पहले ही मैंने आपको बता दिया, एक ही रूल है बस। और one is to two plus target लेना, सेकेंड रूल ये है। इन दोनों रूल को नोट कर लेना। आप बिगिनर हैं, सिर्फ इसी strategy का यूज़ कीजिए और कुछ यूज़ करने की आपको ज़रूरत नहीं है। और एक बात और ध्यान ध्यान रखिएगा, अगर एक्सपायरी वाला दिन है, ठीक है, एक्सपायरी वाले दिन आपको थोड़े क्वांटिटी जो है उसको थोड़ी कम कर लेना है, ठीक है, क्योंकि फिफ्टीन मिनट के टाइम फ्रेम पे हम लोग यहाँ पे ट्रेड करने वाले हैं, ठीक है। तो क्या होता है कि फिफ्टीन मिनट के टाइम फ्रेम में आप लोग एक्सपायरी वाले दिन क्या होता है कि डीके बहुत ज़्यादा होता है। अगर मार्केट गलती से भी साइडवेज हो गया उसके बाद ट्रेड दे, टारगेट देगा तो उसके पहले ही आप लोग वहाँ पे एस एल हिट कर कर गया होगा आपका। यहाँ पे जैसे कि हम चलिए यहाँ पे अब वो करते हैं कि यहाँ पे अगर आज एक्सपायरी वेडनेसडे का दिन है, ठीक है, यहाँ पे एक्सपायरी थी, ठीक है, यहाँ पे आप लोग फुल क्वांटिटी से लेते हैं, ठीक है। स्टॉप लॉस कितना बना था, लगभग डेढ़ सौ पॉइंट का, डेढ़ सौ पॉइंट का स्टॉप लॉस बना था। मार्केट यहाँ पे कितनी देर रुका, यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं मार्केट लगभग यहाँ पे एक घंटा रुका है, ठीक है। एक घंटे में आपका स्टॉप लॉस यहीं पे हिट हो जाता है, यहाँ पर मार्केट ना भी आता तो फिर भी यहाँ पे आपका स्टॉप लॉस हिट हो जाता है, ठीक है। सो यहाँ पे आप लोग हाफ क्वांटिटी से ट्रेड कीजिएगा ताकि स्टॉप लॉस आप लोग बड़ा ले सकें, ठीक है। क्योंकि यहाँ पे देख लीजिए डेढ़ सौ पॉइंट का आपको स्टॉप लॉस देना था, लगभग प्रीमियम में आप लोग सत्तर अस्सी पॉइंट का टारगेट स्टॉप लॉस देते, तो यहाँ पे आप लोग लगभग सौ एक सौ दस पॉइंट का स्टॉप लॉस दे पाएंगे। और टारगेट आप लोग बहुत एकदम से मूव आया है, यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं एकदम से मूव आया, लगभग प्रीमियम दो तीन चार गुना हुआ होगा, ठीक है। सो, ऐसे आपको ट्रेड करना है। सो, वीडियो आपको अगर पसंद आई हो गाइस तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और कमेंट सेक्शन में बताइएगा आप लोग बैक टेस्टिंग करके कि आपको कितने परसेंट की एक्यूरेसी मिल, मिल रही है इस स्ट्रेटजी में। और चैनल के साथ ज़रूर बने रहिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और भी ऐसे अच्छे अच्छे कंटेंट आने वाले हैं आप सभी के लिए। बहुत सारी स्ट्रेटजीज़ हैं और बहुत सारे रिस्क मैनेजमेंट वीडियोज़ हैं जो मैं फ्री में प्रोवाइड करूँगा आप, आप सभी को। तो चैनल को सब्सक्राइब करे बिना मत जाइएगा। और अगर आपके कोई भी फ्रेंड सर्कल में कोई भी ट्रेडिंग करता है तो उसको भी हमारी वीडियो को जरूर शेयर कीजिएगा। Okay bye guys.